Welcome back to ARYA sir maths plus motivation. एक बार पुनः बहुत ही इंपॉर्टेंट सूचना लेकर हम आ गए हैं। अब देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है यूपी बोर्ड की highschool परीक्षा में खत्म होगा आंतरिक मूल्यांकन। बहुत बड़ी खबर है क्योंकि अभी तक जो आंतरिक मूल्यांकन होता था सौ में से तीस नंबर, तीस अंक प्रत्येक विषय में कक्षा दस में विद्यालय की तरफ से दिए जाते थे, कक्षा नौ और दस में। आज की ये जो खबर है बहुत ही इम्पोर्टेंट है कक्षा नौ और दस के स्टूडेंट्स के लिए। लिखा है यूपी बोर्ड highschool में अब आंतरिक मूल्यांकन की व्यवस्था को खत्म करेगा। अभी highschool के सभी विषयों में तीस अंक का आंतरिक मूल्यांकन होता था, जबकि बाकी सत्तर नंबर बोर्ड परीक्षा के होते हैं। आंतरिक मूल्यांकन के अंक स्कूल अपने स्तर पर देते हैं। अब highschool के रिजल्ट में सौ में तीस नंबर देना कॉलेजों के हाथ में नहीं रहेगा। आंतरिक मूल्यांकन के तहत विद्यार्थियों की वर्ष में तीन बार दस दस अंकों की सितंबर, नवंबर और जनवरी में लिखित परीक्षा तथा प्रोजेक्ट व मौखिक परीक्षा होती है। विद्यार्थियों को मिले नंबर स्कूल सीधे बोर्ड के पोर्टल पर अपलोड करते हैं। स्कूल इसमें अपने स्तर पर विद्यार्थियों को मनमाने ढंग से अंक बांट रहे हैं। इसलिए नई शिक्षा नीति के तहत आंतरिक मूल्यांकन की व्यवस्था को खत्म करने की सिफारिश की गई है। highschool में आंतरिक मूल्यांकन खत्म करने के पीछे तर्क दिया गया है कि इससे परीक्षा की विश्वसनीयता और उसकी वैधता सुनिश्चित होगी, जबकि अंक स्पीड पर भी अंकुश लगेगा। फिलहाल कक्षा नौ में नए सत्र वर्ष 2021-22 से और highschool में वर्ष 2023 से आंतरिक मूल्यांकन की व्यवस्था खत्म की जाएगी। तो इस तरह से आपने देखा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सूचना कक्षा नौ के उन स्टूडेंट्स के लिए जो नए सत्र में कक्षा नौ में एडमिशन लेंगे, तो उनको अब हंड्रेड में जो थर्टी नंबर, थर्टी अंक मिलते थे प्रत्येक विषय में, वो अब नहीं मिलेंगे। और 2023 में होने वाली बोर्ड एग्ज़ाम के स्टूडेंट्स वो बनेंगे और ऐसे में उनको highschool की बोर्ड एग्ज़ाम में भी इसका लाभ नहीं मिल पाएगा। तो नई नई सूचना लेकर हम आते रहेंगे। नई सूचना आपको समय से मिले इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपने फुल वॉच किया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank.